हेलो फ्रेंड्स, मैं Shikha आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करती हूँ। आज हम मूंग दाल का चीला बनाएंगे। आइए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले 2 कप मूंग दाल लेंगे, जिसे हमने पहले ही 2 घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था, और इसे मिक्सी जार में डाल लेंगे। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक, 1 चम्मच जीरा, 1 कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा सा पानी डालेंगे। और पीस लेंगे। मूंग दाल पिस चुकी है। देखिए ये अच्छी तरीके से पिस चुका है। अब इसे एक बड़े बाउल में निकाल लेंगे। ध्यान रहे हमें इसे इतना ही बारीक पीसना है। पेस्ट अभी गाढ़ा है, इसलिए इसमें थोड़ा सा पानी डाल लेंगे। ध्यान रहे हम पेस्ट को ज्यादा पतला नहीं करेंगे, वरना चीला अच्छे से बन नहीं पाएगा। चीला का बैटर बन चुका है। अब फिलिंग की तैयारी कर लेते हैं। अब इसके लिए एक बाउल लेंगे और उसमें 100 ग्राम पनीर को ग्रेट कर लेंगे। अब इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज, 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्च, 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालकर मिला लेंगे। हम इसे हल्के हाथों से ही मिलाएंगे।
फिलिंग तैयार हो चुकी है। अब chilla बनाएंगे। उसके लिए तवे को गरम कर लेंगे। अब हम बैटर को इस तरीके से तवे पर फैला लेंगे। अब चारों तरफ हल्का सा घी डाल लेंगे। अब इसे हल्का सा सेक लेंगे। देखिए ये हल्का सेक चुका है। अब इसे पलट देंगे। देखिए ये दोनों साइड से सेक चुका है। अब जो हमने फिलिंग बनाई थी इसके ऊपर डाल लेंगे। अब इसे फोल्ड कर लेंगे और सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। अगला chilla बनाने से पहले तवे पर जो चिकनाई है उसे पानी से छिड़कते हुए कपड़े से साफ कर लेंगे और इसी तरीके से बाकी चीले भी बना लेंगे। मूंग दाल का chilla बनकर तैयार है। आप चाहे तो इसे काट कर सर्व कर सकते हैं। आप इसे हरे धनिया की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।